Welcome to the complete medical solution. Today we discussion about कंकाल तंत्र skeletal system. जो क्लास थ्योरी की फर्स्ट क्लास हमारी हुई थी वो ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम से रिलेटेड थी, और जो सेकंड क्लास थ्योरी की ले रहे हैं आज हम 2 अक्टूबर को, तो वो कंकाल तंत्र स्केलेटन सिस्टम की है। तो क्वेश्चन बनता है कि हमारी बॉडी में कितनी हड्डियाँ प्रेजेंट होती हैं। तो ह्यूमन बॉडी में कितनी हड्डियाँ होती हैं? 206 होती हैं। अस्थि पंजर, फर्स्ट क्वेश्चन ही हमारा है कि हम ह्यूमन बॉडी में कितनी हड्डियाँ होती हैं वयस्क ह्यूमन बॉडी में, तो 206 होती है। अस्थि विभाजन कैसे होता है? तो खोपड़ी, धड़, स्कंध, मेखला, हाथ और श्रोणी मेखला से होता है। सजीव जो अस्थि होती है वो किसकी बनी होती है? 20% उसमें क्या होता है? जल होता है, H two O. Two three part जो होता है वो खनिज और वन थ्री पार्ट जो होता है वो खनिज पदार्थ होते हैं। अस्थि होता क्या है, यानी कि बोन होता क्या है? तो अस्थि जो होता है बोन, तो अस्थि का लचीलापन कार्बनिक और कठोरता अकार्बनिक पदार्थों पर निर्भर करती है। अस्थि में जो लचीलापन होता है वो कार्बनिक पदार्थों पर निर्भर करता है और कठोरता जो होती है वो अकार्बनिक पदार्थों पर निर्भर करती है। मोस्ट इम्पोर्टेंट यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि जो बोन होती है उसमें लचीलापन किसके, मतलब किस पदार्थ के पर निर्भर करता है? तो कार्बनिक पदार्थ पर। और उसकी कठोरता किस पर निर्भर करती है? तो अकार्बनिक पदार्थों पर। क्लियर क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्थियों के भीतर, अस्थियों के भीतर स्पंजी पदार्थ अस्थि मज्जा रहती है। अस्थि में अंदर क्या होता है? अस्थि मज्जा। अस्थि मज्जा कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की होती है। एक फर्स्ट है पीत अस्थि मज्जा और सेकंड है लाल अस्थि मज्जा। एक पीले कलर की अस्थि मज्जा होती है, एक कैसी होती है? लाल कलर की अस्थि मज्जा। पीली अस्थि मज्जा को येलो बोन मैरो कहते हैं और लाल को क्या कहते हैं? रेड बोन मैरो कहते हैं।
RBC question most important question है, इसको नोट जरूर कर लें। आरबीसी का निर्माण लाल अस्थि मज्जा में होता है। क्वेश्चन बनता है कि आरबीसी का निर्माण कहाँ होता है, तो अस्थि मज्जा में। और अस्थि मज्जा में किसका निर्माण होता है, तो RBC, red blood cells. Clear. पीत अस्थि मज्जा मुख्य रूप से वसा की बनी होती है। क्वेश्चन बनता है कि जो पीत अस्थि मज्जा होती है, येलो बोन मैरो होती है, वो मेनली किसकी बनी होती है, तो वसा की बनी होती है, फैट। हुमूरस ऊपरी बाहों की अस्थि होती है, हुमूरस। रेडियस अल्ना पूर्व बाहों की अस्थि होती है, कार्पस कलाई की अस्थि होती है, मेटाकार्पल्स हथेली की अस्थि होती है, फैलेंज अंगुलियों की अस्थि होती है। आज की क्लास में जो आपको बहुत ही मतलब पूरी टॉपिक से जितने क्वेश्चन मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन थे वही क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं कि मतलब यहीं से जो भी CPNET पैरामेडिकल से रिलेटेड कोई भी आप एग्जाम देंगे तो वो क्वेश्चन आपको यहीं से स्केलेटन सिस्टम से क्वेश्चन बनेगा, तो इसी क्लास से क्वेश्चन जरूर दो तीन चार फंस जाएंगे। नेक्स्ट है मेखला। तो मेखला क्या होता है? मनुष्य के अग्रपाद तथा पश्चपाद को अच्छी कंकाल पर साधने के लिए दो चाप पाए जाते हैं, जिन्हें क्या कहा जाता है? मेखलाएं कहा जाता है। मनुष्य के अग्रपाद पश्चपाद को अच्छी कंकाल पर साधने के लिए दो चाप पाए जाते हैं, जिन्हें क्या कहा जाता है? मेखलाएं कहा जाता है। क्लियर। नेक्स्ट, मनुष्य के अंदर हुमोरस अंश मेखला के अग्रपाद की हस्ती और फीमर श्रेणी मेखला के पश्चपाद की हड्डी से जुड़ी होती है। नेक्स्ट है सर्वाइकल कशेरुकाएं कहाँ पर होती हैं? गर्दन में होती हैं। कितनी होती हैं? तो सेवन होती हैं। थोरसिक कशेरुकाएं वक्ष में होती हैं और संख्या में कितनी होती हैं? ट्वेल्व। लंबर कशेरुकाएं कमर में होती हैं और संख्या में पाँच होती हैं। कार्पल्स कलाई में जो बोन होती हैं सिक्सटीन। मेटाकार्पल हथेली में होती हैं हड्डियाँ टेन होती हैं। फैलेंजिस अंगुलियों में होती हैं ट्वेंटी एट।
फीमर जांघ में होती हैं दो, घुटना में दो, पटेला। टखना टॉर्सल फोर्टीन, तलवा में tarsal ten, malleus tarsal one, incus कान में होती है सिक्स, स्टेपीज कान में वन। आप यहाँ से कैसे क्वेश्चन बनेगा कि थोरसिक कशेरुका में कितनी हड्डियाँ होती हैं, तो आप क्या कहेंगे, ट्वेल्व होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की खोपड़ी में ट्वेंटी नाइन अस्थियाँ होती हैं। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती हैं? Twenty nine. यह क्वेश्चन बन सकता है ट्वेंटी नाइन अस्थियाँ मनुष्य के किस अंग में होती हैं, तो खोपड़ी में होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के चेहरे में फोर्टीन अस्थियाँ होती हैं। पसलियों की संख्या ट्वेंटी फोर होती है, या कह सकते हैं बारह जोड़ी, ट्वेल्व पेयर्स। नेक्स्ट है, हाथ की अस्थियाँ और पैरों की अस्थियाँ, bones of hand, humerus, carpals, radius, metacarpals, ulna. Question बनता है कि कोई भी एक बोन दे दी जाएगी, जैसे कार्पल्स, रेडियस, मेटाकार्पल्स, अल्ना। किस हमारी ह्यूमन बॉडी में carpals, radius, metacarpals, ulna body के किस अंग में प्रेजेंट होती हैं, तो हाथ में होती हैं। किसमें? हाथ में। पैरों की अस्थियाँ पटेला, मेटाका, metatarsal, tarsal, femur, tibia, fibula, ये सारी कहाँ पर प्रेजेंट होती हैं? पैर में। कशेरुक दंड वर्टिब्रा कॉलम में तैंतीस हड्डियाँ के टुकड़ों से बना स्तंभ होता है। वर्टिब्रा कॉलम में कितनी हड्डियाँ होती हैं? थर्टी थ्री होती हैं, जो धड़ को अप अवलंब प्रदान करता है। कशेरुक दंड का विकास किससे होता है? तो नोटोकार्ड से होता है। किससे? कशेरुक दंड का विकास नोटोकॉर्ड से होता है। Skeletal सिस्टम से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे वो आज की क्लास में करा दिए हैं। कुछ क्वेश्चन बचे हैं जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें करा दिए जाएंगे। और भी कहीं भी कोई भी कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। और इसका मतलब हर एक लाइन का आपको नोटेड करना है और हर एक लाइन को बहुत ही अच्छे से पढ़ना है, उसको रिवीजन करना है बार बार, जो माइंड में एकदम सेट हो जाए, जो आपको जब भी क्वेश्चन आए तो आप तुरंत ही उसका मतलब आंसर निकाल लो। क्लास कैसी रहे ज़रूर बताएं। Thanks for watching this class.